हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं sudarshan prakash और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल guru chakachak. दोस्तों, ये 9 अक्टूबर का करंट अफेयर्स है। वीडियो के बीच में आपसे एक क्वेश्चन पूछूंगा जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। आज के करंट अफेयर्स का पीडीएफ आपको गुरु चकाचक के टेलीग्राम ग्रुप में मिलेगा। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और साथ ही इसका पीडीएफ आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक पर क्लिक कर भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन है, भारतीय कपास का पहला ब्रांड और लोगो किस केंद्रीय मंत्री ने लॉन्च किया है? सही आंसर है सी, स्मृति ईरानी। केंद्रीय कपड़ा मंत्री स्मृति ईरानी ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए द्वितीय कपास दिवस पर भारतीय कपास के लिए अब तक का पहला ब्रांड एवं लोगो लॉन्च किया है। अब भारत के प्रीमियम कपास को विश्व कपास व्यापार में कस्तूरी कपास के रूप में जाना जाएगा। अब जानते हैं भारतीय कपास से रिलेटेड इंपॉर्टेंट बातें। भारत कपास का दूसरा सबसे बड़ा उत्पादक और दुनिया में कपास का सबसे बड़ा उपभोक्ता है। भारत हर साल लगभग 6 मिलियन टन कपास का उत्पादन करता है, जो विश्व कपास का लगभग 23% है। भारत विश्व की कुल जैविक कपास उपज के लगभग 51% का उत्पादन करता है, जो वहनीयता की दिशा में भारत के प्रयासों को प्रदर्शित करता है। कॉटन कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया के अध्यक्ष सह प्रबंध निदेशक प्रदीप कुमार अग्रवाल हैं। कॉटन कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया का मुख्यालय मुंबई, महाराष्ट्र है और इसकी स्थापना 31 जुलाई 1970 को किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक्सिस बैंक ने को ब्रांडेड फॉरेक्स कार्ड लॉन्च करने के लिए किस एयरलाइंस के साथ साझेदारी की है? सही आंसर है सी, विस्तारा। एक्सिस बैंक ने भारत के पूर्ण करियर सर्विस कंपनी विस्तारा के साथ मिलकर अंतर्राष्ट्रीय यात्रियों की जरूरतों को पूरा करने के लिए एक को ब्रांडेड विदेशी मुद्रा card Axis bank club Vistara forex card launch किया है। को ब्रांडेड विदेशी मुद्रा कार्ड के लिए की गई यह साझेदारी किसी भी बैंक और भारतीय एयरलाइंस द्वारा की गई अपनी तरह की यह पहली साझेदारी है। इसमें मल्टी करेंसी फॉरेक्स कार्ड ग्राहकों को कैशलेस और परेशानी मुक्त तरीके से अंतर्राष्ट्रीय जगहों की यात्रा करने में सक्षम बनाएगा। इस एक कार्ड में 16 मुद्राओं तक लोड करने का विकल्प है। विस्तारा का मुख्यालय गुड़गांव, हरियाणा में है और इसके सीईओ लेस्ली थिंग हैं। वहीं एक्सिस बैंक का मुख्यालय मुंबई, महाराष्ट्र में है और इसके सीईओ और एमडी अमिताभ चौधरी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्र सरकार ने किसे आरबीआई का नया डिप्टी गवर्नर नियुक्त किया है? सही आंसर है बी, एम राजेश्वर राव। केंद्र सरकार ने एम राजेश्वर राव को भारतीय रिजर्व बैंक का नया डिप्टी गवर्नर नियुक्त किया है। इससे पहले एम राजेश्वर राव आरबीआई में कार्यकारी निदेशक के तौर पर कार्यरत थे। वह केंद्रीय बैंक के चौथे डिप्टी गवर्नर के रूप में एन एस विश्वनाथन की जगह लेंगे। आरबीआई के 25वें गवर्नर शक्तिकांत दास हैं और इसका मुख्यालय मुंबई में है। इसकी स्थापना 1 अप्रैल 1935 को कोलकाता में किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश ने सिरकॉन हाइपरसोनिक मिसाइल का सफल परीक्षण किया है?
सही आंसर है ए, रूस। रूस ने आर्कटिक में अपनी सिरकॉन हाइपरसोनिक क्रूज मिसाइल का सफल परीक्षण किया है। इस मिसाइल को व्हाइट आर्क रूसी आर्कटिक में एडमिरल गोर्शकोव फ्रिगेट से लॉन्च किया गया था। मिसाइल ने 28 किलोमीटर अपनी प्रक्षेप वक्र की अधिकतम ऊंचाई के साथ साढ़े चार सौ किलोमीटर की दूरी तय की। यह उड़ान परीक्षण साढ़े चार मिनट तक चला और मिसाइल मैक 8 पर एक हाइपरसोनिक गति तक पहुंच गई। यह मिसाइल एक scramjet powered anti ship hypersonic cruise missile है। रूस के राष्ट्रपति हैं व्लादिमीर पुतिन। रूस की राजधानी मास्को है और यहाँ की मुद्रा रूसी रूबल है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय वायुसेना दिवस कब मनाया जाता है? सही आंसर है सी, 8 अक्टूबर। हर साल 8 अक्टूबर को भारतीय वायुसेना दिवस मनाया जाता है। इस वर्ष भारतीय वायुसेना ने अपनी 88वीं वर्षगांठ मनाई है। भारतीय वायुसेना की आधिकारिक तौर पर स्थापना ब्रिटिश साम्राज्य द्वारा रॉयल भारतीय वायुसेना के रूप में 8 अक्टूबर 1932 को की गई थी और 1950 में इसका नाम बदलकर भारतीय वायुसेना कर दिया गया था। अब जानते हैं हर साल भारतीय वायुसेना दिवस 8 अक्टूबर को ही क्यों मनाया जाता है। आईएएफ मतलब इंडियन एयरफोर्स की स्थापना 8 अक्टूबर 1932 को हुई थी और इसने कई अहम युद्धों, ऐतिहासिक अभियानों में भाग लिया है। इसकी स्थापना आधिकारिक तौर पर ब्रिटिश साम्राज्य की सहायक वायुसेना के रूप में की गई थी, जिसे द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान भारत की विमानन सेवा के लिए रॉयल की उपाधि से सम्मानित किया गया था। 1947 में भारत को यूनाइटेड किंगडम से आज़ादी मिलने के बाद रॉयल इंडियन एयरफोर्स नाम भारत के डोमिनियन के नाम पर रखा गया। साल 1950 में भारत गणराज्य की सरकार द्वारा इसकी रॉयल उपाधि को हटा दिया गया था। दोस्तों, आज के क्वेश्चन का आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। क्वेश्चन है, हर 5 वर्ष बाद वित्त आयोग का गठन कौन करता है? क्वेश्चन है, हर 5 वर्ष बाद वित्त आयोग का गठन कौन करता है? चार ऑप्शन दिए गए हैं जिनमें राष्ट्रपति, संसद, मंत्रिपरिषद, नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक। इनमें से एक ऑप्शन सही है, इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक के नए एमडी और सीईओ किन्हें नियुक्त किया गया है? सही आंसर है ए, जे वेंकट रमू। जे वेंकट रमू को इंडिया पोस्ट पेमेंट्स बैंक मतलब आईपीपीबी का नया प्रबंध निदेशक और मुख्य कार्यकारी अधिकारी नियुक्त किया गया है। वह सुरेश सेठी का स्थान लेंगे। वेंकट रामूरस वर्तमान में इक्विटास स्मॉल फाइनेंस बैंक में मुख्य डिजिटल अधिकारी के रूप में कार्यरत हैं। उन्हें 3 साल की अवधि के लिए आईपीपीबी के एमडी और सीईओ के पद पर नियुक्त किया गया है। इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक मतलब आईपीपीबी का मुख्यालय नई दिल्ली में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने डिजिटल सेवा सेतु कार्यक्रम की शुरुआत की है?
सही आंसर है बी गुजरात। गुजरात सरकार ने राज्य के ग्रामीण क्षेत्रों में सार्वजनिक कल्याण करने की दिशा में टेक्नोलॉजी का ज़्यादा उपयोग करने के लिए डिजिटल सेवा सेतु कार्यक्रम शुरू करने की घोषणा की है। इस कार्यक्रम की शुरुआत केंद्र की भारत नेट परियोजना के तहत की गई है। डिजिटल सेवा सेतु कार्यक्रम के अंतर्गत राज्य की सभी 14,000 ग्राम पंचायतों में ऑप्टिकल फाइबर नेटवर्क के माध्यम से ग्राम पंचायतों को जोड़ने के लिए जन कल्याण सेवाएं उपलब्ध कराई जाएंगी। इस कार्यक्रम के तहत प्रारंभ में ग्रामीणों को राशन कार्ड, विधवा, मूल निवास, जाति, वरिष्ठ नागरिक, भाषा आधारित अल्पसंख्यक, धार्मिक आधारित अल्पसंख्यक, अस्थायी और आय प्रमाण पत्र जैसी 20 सुविधाओं की पेशकश की जाएगी। गुजरात के मुख्यमंत्री विजय रूपानी हैं और राज्यपाल हैं आचार्य देवव्रत। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश के प्रधानमंत्री सबा अल खालिद अल सबा ने इस्तीफा दे दिया है? सही आंसर है सी कुवैत। प्रधानमंत्री सबा अल खालिद अल सबा ने नवंबर 2020 में होने वाले आम चुनावों के चलते अमीर नवाफ अल अहमद अल जबर अल सबा को अपना इस्तीफा सौंप दिया है। उन्होंने 2019 में पीएम के रूप में कार्यभार संभाला था। सबा अल खालिद अल सबा का राजनीतिक करियर की शुरुआत 1978 में विदेश मामलों के मंत्रालय में शामिल होने के साथ हुई थी, जहां उन्होंने संयुक्त राष्ट्र में कुवैत के अस्थायी मिशन के प्रतिनिधि सहित कई अहम पदों पर काम किया था। वर्तमान में अमीर Sheikh Meshal Al Ahmad Al Jaber Al Sabah Kuwait के क्राउन प्रिंस के रूप में नेशनल गार्ड के उप प्रमुख हैं। कुवैत की राजधानी कुवैत सिटी है और वहाँ की मुद्रा कुवैती दिनार है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने किस बैंक के बिजनेस मेंटरिंग प्रोग्राम एमएसएमई प्रेरणा को लॉन्च किया है? सही आंसर है ए इंडियन बैंक। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने इंडियन बैंक द्वारा एमएसएमईएस के लिए एक ऑनलाइन व्यापार मेंटरिंग प्रोग्राम एमएसएमई प्रेरणा को लॉन्च किया है। इस कार्यक्रम को स्थानीय भाषाओं में उपलब्ध कराया जाएगा, जिसका उद्देश्य कौशल विकास और क्षमता निर्माण कार्यशालाओं के माध्यम से उद्यमियों को सशक्त बनाना है। यह पहल पूर्णनाथा एंड को के सहयोग से शुरू की गई है, जो ऑनलाइन वेब आधारित इंटरैक्टिव सत्र और केस स्टडी का उपयोग करके स्थानीय भाषाओं में उद्यमशीलता के विकास कार्यक्रम को डिजाइन करती है। इंडियन बैंक की टैगलाइन योर ओन बैंक है। 1 अप्रैल 2020 को इलाहाबाद बैंक का इंडियन बैंक में मर्ज हो गया था। इंडियन बैंक के एमडी और सीईओ हैं पद्मजा चुंदरू। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रदूषण स्तर को कम करने के लिए युद्ध प्रदूषण के विरुद्ध अभियान कौन सा राज्य या केंद्र शासित प्रदेश शुरू करेगा? सही आंसर है बी दिल्ली। दिल्ली में प्रदूषण स्तर को कम करने के लिए प्रदूषण विरोधी अभियान युद्ध प्रदूषण के विरुद्ध शुरू करने की घोषणा मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने की है। दिल्ली सरकार द्वारा धूल हटाने के लिए एक विशेष एंटी डस्ट अभियान चलाया जा रहा है। इस अभियान के तहत पूसा कृषि संस्थान द्वारा विकसित एक तकनीक का इस्तेमाल पराली जलाने के खतरे को रोकने के लिए किया जाएगा। इसके अलावा सरकार प्रदूषण से संबंधित शिकायतों के लिए एक फोटो आधारित ऐप ग्रीन दिल्ली, आपको बता दूं कि यह ऐप इस महीने के अंत से पहले नागरिकों के लिए लॉन्च किया जाएगा।
दोस्तों, कल मैंने आपसे एक क्वेश्चन पूछा था। क्वेश्चन था, गुप्त काल में किस धातु के सर्वाधिक सिक्के जारी किए गए? इसका सही आंसर है ए, सोना। प्राचीन भारत के गुप्त राजाओं ने सबसे अधिक स्वर्ण मुद्राएं जारी की, जो उनके अभिलेखों में दिनार कही गई हैं। नियंत्रित आकार और भार वाली ये स्वर्ण मुद्राएं अनेक प्रकारों और उप प्रकारों में पाई जाती हैं। ये मुद्राएं उतनी शुद्ध नहीं होती थी जितनी कुषाण मुद्राएं होती थी। आज का क्वेश्चन मैं पहले ही पूछ चुका हूँ, फिर भी आपको यहाँ क्वेश्चन दिख रहा है, इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। तो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद है कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ ये वीडियो शेयर जरूर कीजिए। और हाँ, अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन पर प्रेस कर लीजिए ताकि नए वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। Thank you.